श्री राधे राधे दोस्तों, जय श्री कृष्ण। कैसे हो आप सब लोग? तो I hope कि अच्छे होंगे। और ये है शाम का टाइम, शाम के बजे हैं छः और मैं बनाने जा रही हूँ sarson da saag मक्के दी रोटी। अभी मैंने साग धोया भी नहीं है, कपड़े धोने लगा रखे हैं और साग बिना भी नहीं है, छः बज गए हैं, डेढ़ घंटा कम से कम साग को बनने में लगेगा। तो चलिए गाइज, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ कि सरसों का साग मैं कैसे बनाती हूँ। सबसे पहले मैं उसको बिन लेती हूँ और यहाँ पर आ गई है, ये देखो। जय श्री कृष्ण बोलो।
जय श्री कृष्ण।
और ये कान्हा भी आ गया।
In the Jai Shri Krishna bowling.
इंदा जय श्री कृष्ण बोलिंग, ये कौन सी इंग्लिश होती है भाई? मैंने ना बालकनी में रखा था साग दिन में और दिन से मेरा टाइम बिल्कुल नहीं लगा, अपने यूट्यूब के काम में लगी हुई थी मैं। अभी मैं उसको अंदर ले आती हूँ, बाहर अंधेरा हो चुका है।
उसको क्वारंटाइन करने के लिए रखा था।
क्वारंटाइन करने के लिए रखा था यहाँ पे साग, ये देखिए। चलिए अंदर लेके चलते हैं इसको। और ये भी उठाओ, नीचे नीचे का वो उठाओ।
ओके।
चलो तो ये है सरसों पालक और बथुआ। तो चलिए गाइस, साथ में मैं सुन रही हूँ न्यूज़, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है ना आजकल, थोड़ा सा सुनने चाहिए।
नो इलेक्शन के टाइम के।
तो चलिए बिछाओ बिछाओ बिछाओ। नीचे से एक दरी जो मेन दरी है, और नीचे से ये प्लास्टिक बिछा हुआ है, जो कि मैं हर सब्जी काटते समय बिछाती हूँ, इसको बड़ा काम आ रहा है ये। और ये है sarson da saag और ये है बथुआ, पालक भी इसी में है। तो चलिए बिनते हैं इससे।
ये भी काटोगे?
हैं हाँ चलो आप न्यूज़ लगा लो।
ये भी काटोगे?
आजकल साग गर्म होता है और बहुत अच्छा लगता है ना, थोड़ा सा इसमें लहसुन ज़्यादा डाल दो ना। तो ये देखिए, और ये पंजाब में बहुत ज़्यादा खाया जाता है, है ना। और ये जो डंठल है ना, तो ये बहुत कुंगले हैं, कुंगले मतलब एकदम मुलायम से डंठल हैं। तो मैं इनके भी जो रेसे हैं वो निकाल लूँगी और हाँ, इसको अच्छे से बिन के फिर धोने लग जाऊँगी। अच्छा, ये मैं साग धोने लग गई हूँ, ये देखिए। तो दो तीन बार का मैं धो चुकी हूँ और एक दो बार और धो देती हूँ, क्योंकि इसमें ना मिट्टी होती है। और कैसी मिट्टी होती है, गीली मिट्टी होती है गाइस, है ना। इसको सही से धोना सही रहेगा। और गीली मिट्टी कैसे, जैसे अभी बारिश भी हुई है तो मिट्टी चिपकी होती है। तो दो बार का मैंने धो लिया है, ये तीसरी बार है, और दो तीन बार और धोऊंगी मैं। तो मैं ना इसमें निकाल रही हूँ धो के, ये देखिए इसमें, और फिर बाल्टी को खाली कर रही हूँ, उसका पानी खाली कर दे रही हूँ।
तो ये दो टोकरियां हो चुकी हैं।
तो गाइज मैंने यहाँ पे ना वो साग धो के और ये काट लिया है अच्छे से बारीक से, जैसे मुझसे कटा। और ये ढेर सारा मैंने यहाँ पे आ, क्योंकि इसमें ज़्यादा लहसुन पड़ता है, अदरक का एक टुकड़ा ले लिया है मैंने। मैं इसमें थोड़ा सा पीस लूंगी क्योंकि साग भी बारीक से कटा हुआ है, तो इनको भी पीस लेते हैं। और ये साग के साथ ही जाएगा प्रेशर कुकर में। इसको मैं अच्छे से कूट लेती हूँ पहले।
तो साग को मैं प्रेशर कुकर में डाल दूँगी। थोड़ा सा इसमें मैं नमक ऐड करूँगी और जो लहसुन अदरक कूटा है ना, इसको भी साथ में ही डाल दूँगी, बहुत अच्छे से गल जाएगा। बस पानी नहीं डाला है, जितना भी लहसुन वो हुआ था ना उस पर लगा था, तो उसी में पानी ऐड करके थोड़ा सा मैंने बस चढ़ा देते हैं इसको। साग मैंने चढ़ा लिया है और अभी मेरे sarson da saag makke di roti कपड़े धुल रहे हैं और कान्हा अपने पापा को फोन कर रहा है।
सरसों दा साग।
इतना बिगड़ेल कान्हा, लाइट जलाना वो वाली, ये देखिए लैंडलाइन से फोन कर रहा है।
लैंडलाइन से।
यहाँ पे मतलब किसी को भी फोन मिला लेता है।
कबूल खाएँगे।
रॉन्ग नंबर सब कुछ।
चाचा को तो मैंने आज तक उठाया भी नहीं।
हैं?
चाचा का नंबर ही याद नहीं है।
क्यों मिला रहा है? लगाया है नंबर?
नहीं।
नहीं, पापा का है।
लाइन पे है क्या?
पापा है।
नहीं लगा रहा नंबर उसको, नंबर शायद उसको नंबर लगाना नहीं आता ये जी।
अरे उसको पता ही नहीं। वो डबल जीरो लिख देता है आगे, जबकि उठा लिया पापा ने फोन।
हाँ ये अच्छी बात है, नहीं कभी कभार कर लेता है, जब उसके दिमाग में आती है ना तो मिला भी लेता है, लेकिन हमने उसको सिखाया नहीं है। तो यहाँ पे एक दो सीटी तो लग गई है साग पे। तो पाँच से छः सीटी साग में लग चुकी है और ये देखिए गाइस बहुत अच्छे से साग गल चुका है बढ़िया से। अब इसको घोटेंगे, बहुत अच्छे से घोटेंगे, जितना इसको घोटेंगे ना उतना tasty होगा। तो मक्के का भी मैं आटा मिला देती हूँ इसमें, अ, दो चम्मच। इसको अब अच्छे से घोटेंगे और फिर से मैं इसको आधा घंटा और पकाऊंगी। अब इसमें डालूंगी मैं नमक मिर्च, और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं पड़ता है, बस थोड़ी सी मैंने मसाले डाले हैं, मिर्च डाली है, हरी मिर्च भी मैं डालूंगी, हल्दी डाल रही हूँ और नमक डाल रही हूँ। इसमें तकड़ा, अ, वाला जो तड़का होता है ना वो लगेगा, बहुत tasty घी का।
तो ये देखिए गाइस, मैंने इसको अच्छे से घोट लिया है और साग ये देखिए कितना अच्छा लग रहा है ना।
तो ये देखिए मैंने घोट के और अच्छे से ये, अ, दस से पंद्रह मिनट फिर से पका लिया है और दस पंद्रह मिनट फिर पकाऊंगी इसको मैं।
तो अभी मैं इसको कम से कम 10 से 15 मिनट बस ऐसे खड़कने दूंगी और उसके बाद लगाते हैं इसमें तड़का। और अच्छे से ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और एकदम वैसा हो गया है।
साग को जितना पकाओ ना घोट के उतना अच्छा, लबाबदार बनता है ये।
तो मैं इसको आधा रख देती हूँ इसमें।
साग यहाँ पर पकता रहेगा और मैं बना रही हूँ मक्के की रोटी।
सरसों के साग के साथ ना मक्के की रोटी अच्छी लगती है, तो मैं अपने लिए और हस्बैंड जी के लिए ये मक्के की रोटी बना रही हूँ।
और साग के साथ मक्के की रोटी ना हो तो फिर मज़ा नहीं आएगा। तो मैं ये डाल देती हूँ पूरा ही पैकेट और इसमें थोड़ा सा मैं गेहूं का आटा मिलाऊंगी और इसको गूंद लूँगी।
थोड़ा सा इसमें गेहूं का भी मिलाऊंगी, सारा ही डाल देती हूँ।
अब मुझे अच्छे से आ गए हैं मक्के की रोटी भी बनाने, तो मैं थोड़ा सा ये आटा भी मिला देती हूँ और इसको गूंद लेती हूँ। गाइस कान्हा के काम देखिए, ये मूंछ बना रखा है, महाराणा प्रताप बना है।
मम्मा आपको पता है जो, जो आप ना मुझे ना सब्जी आपने जो सब्जी बना रही है ना, वो ना मैं स्कूल में खाते थे, मुझे बहुत अजीब सी लगती थी।
हाँ आटा है ना ये, ये आटा है ना। हाँ
मैं कहता था कितने, हाँ कितनी घर, कितने कैंटीन नहीं होता मेरे लिए।
स्कूल में खाते थे, आपके कैंटीन में बनता रहा होगा ना कान्हा डे। हाँ मतलब कैंटीन ही होता है बेटा। अगर तो कान्हा ना डे, कान्हा का जो स्कूल है वो डे बोर्डिंग है, तो वहाँ पे सारा कुछ मिलता है बच्चों को पौष्टिक खाना।
तो फिर मैं कहता, मैं कहता था कितनी घटिया सब्जी, पता नहीं कौन सी सब्जी।
नहीं बाबू अच्छी होती है। कान्हा का जो स्कूल है ना तो वो डे बोर्डिंग स्कूल है। उधर ध्यानी जी बात कर रहे हैं फोन पे। तो जो कान्हा का स्कूल है ना वो डे बोर्डिंग स्कूल है और वहाँ पे सोना खाना मतलब बारह बजे के बाद, तो शाम को पाँच बजे कान्हा घर आता था छोटे में मतलब। तो वहाँ पे ना बच्चों को हर चीज़ खाना सिखा देते हैं, जैसे कड़ी नहीं खाता कोई बच्चा या वैसी चीज़ें नहीं खाते तो मतलब हर चीज़ खिलाते हैं वहाँ पे बच्चे को। एक बार ना जब पहली बार मैंने आटा गूंदा था मक्की का तो उसमें ना मैंने गेहूं का आटा नहीं मिला है, वो गुंदा ही नहीं मेरे से। अब ये थोड़ा सा अच्छा हो गया है। तो चलिए गाइस, सबसे पहले तड़का लगा लेती हूँ मैं साग में। इस कढ़ाई को सोखने देते हैं और सोखने के बाद डालूंगी मैं इसमें थोड़ा सा घी, थोड़ा सा नहीं मतलब एक फुल चम्मच घी डालूंगी, इसको गलने दूंगी। थोड़ा सा और डाला था, क्लिप ऐड नहीं होती है कभी कभार। तो ये तड़के के लिए मैंने यहाँ पर दो मिर्च काटी है और लहसुन फिर से काटा है मैंने अच्छे से, और इसको मैं ब्राउन होने तक भून लूँगी। तो यहाँ पर ब्राउन हो चुका है लहसुन, अब डाल देते हैं साग को इसमें और अच्छा लग रहा है ना। तो गाइज़ यहाँ पे ये देखिए, ध्यानी जी को बड़ा शौक हो रखा है साग।
साग बना दिया मैंने, ध्यानी जी बना रहे हैं। ये बन गया सर सरसों का साग। ये देखो जी हमने ये घी डाल दिया, ठीक है।
छोटी सी कटोरी में दो तीन चम्मच घी हमने गरम करा और अब ऊपर से डाल दिया है। इसको अच्छे से घोट लूँगी, पाँच मिनट और पकने दूंगी मैं। तो ये बहुत अच्छा tasty होगा साग और गाइस सच में बहुत tasty बना था। और यहाँ पर हम बैठ गए हैं सबके सब <laughs> साथ में देख रहे हैं टीवी और मज़ा ले रहे हैं साग और MakkeDiRoti का। तो ये देखिए अच्छा लग रहा है ना, बहुत ही ज़्यादा tasty बना था और काश मैं आप लोगों को भी खिला पाती। तो बस अभी हम खाना खा लेते हैं रात का और फिर उसके बाद बर्तन वर्तन मांज के किचन साफ करके और फिर हम सो जाएंगे। तो ये देखिए मक्के की रोटी भी अच्छी बनी है, इन पे लगेगा अब घी ढेर सारा। गाइस कान्हा पापा के साथ सोया है और आप लोगों को दिखाती हूँ और कौन कौन सोया है कान्हा की छात। <laughs>
क्या करें मोटर बहुत
बस ये ऐसे ऐसे सोएंगे, ये सारी रात भर ऐसे सोते हैं ये।
और बॉल भी रहता हाथ में,
और बॉल भी रहता, बॉल का नहीं बॉल, अच्छा बॉल भी हाथ में।
हाँ, बॉल हाथ वो एक दग है, वो छोड़ दिया तो एक दिन खुल जा।
हाँ ये ये दोनों बाप बेटे यहाँ पर सोते हैं। <laughs> सो जाओ, okay good night.
Okay good night, bye bye.
Light बंद कर दो, Bye. एक बाल देखने दो फिर से कैसे मोटू पतलू।
जिकन हटा।
<laughs> और उनमें ढिकन भी होना चाहिए, उनमें ऊपर से रजाई भी होनी चाहिए, ऐसे नहीं कि अपने आप ऊपर ही।
हाँ वो और उनको ठंड लगती है।
हाँ हेलो दोस्तों, श्री राधे राधे, जय श्री कृष्ण।
तो
और ये सुबह सुबह हम आप लोगों से मिल रहे हैं।
गुड मॉर्निंग,
और हैप्पी लोहड़ी कब है?
हैप्पी लोहड़ी।
लोहड़ी कब है?
हाँ हाँ आज लोहड़ी है, हैप्पी लोहड़ी।
हैं? और मुझे पता ही नहीं है। तो लोहड़ी की बहुत बहुत शुभकामनाएं, सत श्री अकाल। और क्या बोलते हैं पंजाबी में, नमस्ते।
नमस्ते, सत श्री अकाल।
तो ध्यानी जी लाने वाले हैं आप लोगों के लिए बहुत धमाकेदार वीडियो और वो कुछ धमाल करने वाले। <laughs> क्या धमाल करने वाले हो?
चिंता न करो, बहुत धमाकेदार वीडियो आएगा।
मैं नहीं कर रही हूँ चिंता वैसे। हाँ मुझे भी चिंता करने की जरूरत वैसे मुझे भी चिंता करने की जरूरत है। तो मतलब क्या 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 बताओ ना, बताओ ना।
ऐसा अरे देखो तो सही, सस्पेंस is suspense.
हाँ क्या सस्पेंस?
अभी नहीं, अभी अभी।
<laughs> वो तो बाद में देखा जाएगा, है ना। तो आ, साग बहुत ज़्यादा tasty था कल रात का। और ये देखिए शर्मा के चले गए, शर्म नहीं आती उनको, बहुत तेज आदमी है। <laughs> मजाक कर रही हूँ।
मैं नहाने जा रहा हूँ ना, मैं नहा रहा हूँ।
तो कैमरे के आगे ना चाहे कितना भी तेज हो ना, थोड़ा सा अगर किसी को आदत नहीं है तो होता ही है ना, हिचकिचाहट तो होती है। पहले मेरे को भी होती थी, अभी भी होती है। तो अब तो मेरी आप लोगों से जान पहचान, दोस्ती और अपनापन सा लगता है मुझे, तो तब इतना नहीं होता है। और तो चलिए मैं इस वीडियो का एंड कर देती हूँ। आज की छोटी सी वीडियो ही थी और मिलती हूँ कल एक और अच्छी नई वीडियो के साथ आप लोगों को। तब तक के लिए श्री राधे राधे, जय श्री कृष्ण। अपना ख्याल रखना और अपनों का भी ख्याल रखना।